हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और comparison वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। फाइनली motorola कंपनी ने अपना एक और नया स्मार्टफोन moto e32 को लॉन्च कर दिया। वहीं दूसरी तरफ मोटो का ही एक पॉपुलर स्मार्टफोन मोटो का g22, इन दोनों स्मार्टफोन की अगर प्राइस की बात करी जाए तो मोटो के g22 को नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में फोर जी बी की रैम और sixty four G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ मोटो के e32 को दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन में सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन की अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मोटो के e32 में मीडियाटेक का हेलियो जी थर्टी सेवन का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि दस हजार रुपए के प्राइस को देखा जाए तो आप लोगों को एक एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वहीं दूसरी तरफ मोटो के g22 में भी मीडियाटेक का हेलियो जी थर्टी सेवन का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि परफॉर्मेंस के मामले में ये दोनों स्मार्टफोन बिल्कुल एक जैसे हैं। दोनों स्मार्टफोन की अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह परफॉर्मेंस के लिए इन दोनों स्मार्टफोन में प्रोसेसर एक जैसा देखने को मिल जाता है, उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन में डिस्प्ले का साइज और डिस्प्ले की क्वालिटी एक जैसी देखने को मिल जाती है। मोटो के g22 में 6.5 इंच की H D plus I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ मोटो के e32 में भी 6.5 इंच की H D plus I P S display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। फोन के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो कैमरे के मामले में तो मोटो का g22 एक क्लियर विनर निकल के आता है, क्योंकि मोटो के g22 में बैक में क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के तीन कैमरे eight plus two plus two megapixel के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि दस हजार रुपए से कम के प्राइस में भी आप लोगों को फ्रंट और बैक दोनों में काफी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ मोटो के e32 में बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। और सेल्फी के लिए सिर्फ 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि मोटो के e32 का सेल्फी कैमरे को एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट भी कह सकते हैं। तो अगर आप लोग भी अंडर टेन थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस में नया कैमरा स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग मोटो के g22 को ही बाई करें। मैंने स्मार्टफोन के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह मोटो का g22 कैमरे के मामले में एक क्लियर विनर निकल के आता है, उसी तरह बैटरी के मामले में भी मोटो का G22 एक क्लियर विनर निकल के आता है, क्योंकि मोटो के G22 में 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 20 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ मोटो के E32 में भी 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, पर आप लोगों को कोई भी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, सिर्फ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का ही सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसी वजह से मोटो का G22 काफी ज्यादा बेस्ट हो जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। जिन लोगों ने इस comparison वीडियो को पूरा देख लिया होगा वो तो समझ गए होंगे कि मोटो का G22 अभी भी काफी ज्यादा बेस्ट है, क्योंकि मोटो के G22 में क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जबकि मोटो के E32 में सिर्फ डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। मोटो के G22 में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जबकि मोटो के E32 में सिर्फ 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। मोटो के G22 में 20 वाट का टर्बो फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, जबकि मोटो के E32 में कोई भी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। सिर्फ इसी वजह से इन दोनों स्मार्टफोन में से क्लियर विनर निकल के आता है मोटो का G22।